प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम क्या करेंगे, गुणनखंड निकालना सीखेंगे, ठीक है। तो गुणनखंड होता क्या है, गुणनखंड किसी संख्या का पूरा पूरा विभाजक होता है, ठीक है। तो अब उदाहरण के लिए लेते हैं अपन क्या, आठ, ठीक है। तो ठीक है, तो अब आठ के गुणनखंड कैसे निकालेंगे, तो अपन क्या करेंगे, आठ में बस, आठ में सबसे पहले सबसे छोटी संख्या का भाग भाग देकर देखेंगे, ठीक है। और पूरा पूरा विभाजित होना चाहिए, शेषफल कुछ भी बचना नहीं चाहिए। तो उदाहरण के लिए लेते हैं अपन आठ में कभी एक, एक, एक का करते, ठीक है, आठ में एक का करते हैं तो पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा, हाँ हो जाएगा। कितनी बार में जाएगा, आठ बार में, ठीक है। ये पूरा पूरा कट रहा है तो इसका गुणनखंड एक हो गया, ठीक है। आठ का गुणनखंड एक हो गया, क्योंकि एक आठ को पूरा पूरा विभाजित कर रहे हैं, मतलब एक का भाग आठ में पूरा पूरा लग रहा है, ठीक है। अब अब अपन दो से इसे विभाजित करके देखते हैं, ठीक है। दो से विभाजित करके देखते हैं, ये दो से भी विभाजित हो जाएगा, दो के पहाड़े में आता है ना आठ, दो चौक आठ, ठीक है। कितनी बार में जाएगा, चार बार में, दो चौक आठ, ये भी पूरा पूरा विभाजित हो रहा है, तो मतलब दो भी इसका गुणनखंड हो गया, ठीक है। अब अब अपन आठ में तीन का भाग करके देखते हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों ये आठ तीन से विभाजित नहीं होगा, देखो तीन दूनी छः, तो मतलब दो बार में करते हैं तो कितना आता है, छः आता है, और शेषफल अपने पास कितना बच जाता है, दो, मतलब ये पूरा पूरा विभाजित नहीं कर रहा है, तो तीन इसका गुणनखंड नहीं होगा, ठीक है। शेषफल दो बच रहा है। तो अब वैसे कि वैसे अपन क्या करते हैं, अब आठ में आठ में अपन क्या करते हैं, ठीक है, आठ आठ को अपन काय से विभाजित करते हैं, तीनों चार से विभाजित करते हैं, ठीक है, चार से, तो चार दूनी आठ, ये चार के पहाड़े में भी आठ आता है, तो ये पूरा पूरा विभाजित हो गया, तो चार भी इसका गुणनखंड हो गया। प्यारे बच्चों ये ये नहीं आठ नहीं तो आठ पाँच के फाड़े में आता है, नहीं छः के फाड़े में आता है, आठ सिर्फ आठ के फाड़े में आता है, तो इसका आठ भी गुणनखंड हो गया, ठीक है। तो ये छः के गुणनखंड क्या क्या हो गया, एक हो गया, दो हो गया, चार हो गया और आठ हो गया, ठीक है। अब वैसे वैसे नौ के गुणनखंड निकालेंगे, तो प्यारे बच्चों नौ ये देखना है कि नौ में किसका किसका भाग लग जाएगा, ठीक है। तो अपन जानते हैं नौ में एक का लग जाएगा सबसे पहले तो, ठीक है, एक का लग जाएगा और इसमें तीन का भाग लगेगा, देखना तीन का भाग लग जाएगा और स्वयं नौ से लगेगा, इन इनके अतिरिक्त इसमें किसी का नहीं भाग लगेगा। तो नौ के गुणनखंड क्या क्या हो गया, एक हो गया, तीन हो गया और नौ हो गया, ठीक है। और प्यारे बच्चों आप इनको क्या नौ के गुणनखंड को चेक करके बताना कि ये सही है कि गलत है, ठीक है। वीडियो प्यारे बच्चों अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।